हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं ब्रांड न्यू Yamaha MT-15 के कंप्लीट एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में। दोस्तों अगर आप MT-15 ले रहे हैं तो आपको क्या एडवांटेज मिलता है, क्या डिसएडवांटेज मिलता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मतलब आज की जो वीडियो दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वाली है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि जाहिर सी बात है यार, जब भी आप MT-15 लेने की सोचेंगे तो भाई आप ये ज़रूर सोचेंगे कि भाई मैं इस बाइक में इतने पैसे डाल रहा हूँ तो क्या ये मेरे लिए अच्छी है, क्या मुझे ये बाइक लेनी चाहिए। ये सारे क्वेश्चन आपके दिमाग में ज़रूर आते होंगे। सो ये चीज़ें जो मैं आप लोगों की आज क्लियर करने वाला हूँ, ठीक है। क्या क्या एडवांटेज मिल रहा है सारी चीज़ें आपको डिटेल्स में बताऊंगा। चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए सर, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। अब जाहिर सी बात है भाई, अगर आप कोई भी चीज़ खरीदने वाले हैं, खरीदने की सोच रहे हैं, तो सबसे पहले हम अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि हमारे जेब में पैसा कितना है। भाई मैं भी आपकी तरह एक मिडिल क्लास लड़का हूँ, तो मैं भी दस बार सोचता हूँ, मुझे पता है हर मिडिल क्लास लड़का दस बार सोचता है। तो दोस्तों बात करें इसके प्राइस के बारे में, देखिए MT-15 में आपको दो वेरिएंट मिलेगा। एक आपको मिलता है एलईडी इंडिकेटर एंड ब्लूटूथ वाला मॉडल जो कि टॉप मॉडल है, और इससे बेस मॉडल लेंगे ना तो इसमें आपको ब्लूटूथ नहीं मिलेगा और एलईडी इंडिकेटर नहीं मिलेगा, बाकी सारी चीज़ें सेम रहेगी। अगर हम बेस मॉडल के बारे में बात करें तो वो आपको ऑन रोड प्राइस आ रहेगा, आपको मैं बता रहा हूँ दो लाख दो हज़ार रुपये, two lakh two thousand rupees के आसपास की ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। और अगर आप टॉप मॉडल में जाते हैं तो टॉप मॉडल आपको ऑन रोड प्राइस आती है दोस्तों लगभग two lakh ten thousand rupees, दो लाख दस हज़ार रुपये के आसपास की जो आपको टॉप मॉडल देखने को मिल जाती है। मतलब ज़्यादा प्राइस का डिफरेंस नहीं है, हाँ थोड़ा प्राइस का डिफरेंस थोड़ा हमें देखने को मिल जाता है। हालांकि मुझे लगता है एलईडी इंडिकेटर तो आप बाहर से भी लगाएंगे, प्लस ब्लूटूथ कहाँ से लगवाओगे, तो भाई ब्लूटूथ वाला आप ले सकते हो। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में। MT-15 में सबसे पहला जो एडवांटेज मिलेगा दोस्तों वो मिलेगा इस बाइक की पावर एंड परफॉर्मेंस। जाहिर सी बात है ये बाइक का सबसे बड़ा एडवांटेज है। दोस्तों मैं आपको बता दूं MT-15 में आप लोगों को ये लगता है कि भाई इसमें 150 सीसी की बाइक है तो ये क्या ही परफॉर्मेंस करती होगी, आप यही सोचते हैं, मुझे पता है जिनको बाइक का नॉलेज ज़्यादा नहीं है। पर आपको बता दूं इस बाइक में 18.4 की पी एस फोर एंड फोर्टीन पॉइंट टू का टॉर्क है, लेकिन इस बाइक में आपको वी वी ए टेक्नोलॉजी मिलती है जिसे हम कहते हैं वेरिएबल वॉल्यूम एक्वेशन। सो इस टेक्नोलॉजी की वजह से दोस्तों इस बाइक की जो टॉप एंड परफॉर्मेंस है ना भाई, वो आपको काफ़ी तगड़ी देखने को मिल जाती है। जी हाँ, इस वजह से जो टॉप एंड परफॉर्मेंस है वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है। और मुझे लगता है दोस्तों इस रीज़न से जो है आप लोगों को बाइक में सबसे पहला एडवांटेज मिलेगा इस बाइक की परफॉर्मेंस। और मुझे लगता है इस वजह से लोग इस बाइक को बहुत ज़्यादा पसंद भी कर रहे हैं, क्योंकि एक्चुअल में दोस्तों इस बाइक की जो परफॉर्मेंस है ना भाई साहब, बहुत ज़ोरदार है। बात करें इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में तो है दोस्तों इस बाइक का इंजन। अब आपको पता है भाई किसी भी बाइक का जो मेन चीज़ होती है, जो मेन पार्ट होता है वो होता है इंजन। इंजन जैसे हमारा भाई हमारे लिए इंसानों के लिए उसका हार्ट होता है, वैसी बाइक के लिए उसका दिल होता है, जैसे बाइक के लिए उसका इंजन होता है। आपको मैं बताना चाहूँगा दोस्तों इस बाइक में आपको जो इंजन देखने को मिलता है ना भाई, वो बहुत ही प्रीमियम और बहुत अच्छा देखने को मिलता है। आपको बता दूं दोस्तों, जैसे आपको पता है कि यामाहा एक जापानीज़ ब्रांड है और जो जापानीज़ ब्रांड होते हैं भाई उनकी जो क्वालिटी होती है ना वो काफ़ी सुपर्ब होती है। बात बाइक की नहीं है, चाहे आप सोनी की टीवी देख लो, चाहे सोनी का कैमरा देख लो, चाहे पैनासोनिक का कोई चीज़ देख लो, जापानीज़ ब्रांड जापानीज़ ब्रांड होता है। इनकी क्वालिटी भाई बहुत सुपर रहती है, टॉप नॉच क्वालिटी रहती है। तो भाई आपको पता है यामाहा भी एक जापानीज़ ब्रांड है, तो इंजन क्वालिटी आपको इस बाइक में बहुत अच्छा एडवांटेज मिलेगा। इस बाइक का नेक्स्ट एडवांटेज है, या मतलब ठीक है सेकंड एडवांटेज है। जो नेक्स्ट एडवांटेज है दोस्तों वो इस बाइक का लुक। अब जाहिर सी बात है भाई जब भी हम एक स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक ले रहे हैं तो सबसे पहले हम उसका लुक देखते हैं कि भाई वो चीज़ दिखती कैसी है। सो आपको बता दूं MT-15 का जो लुक एंड डिज़ाइन आपको मिलेगा दोस्तों बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। यहाँ पे कोई डाउट नहीं है, कंपनी ने लुक एंड डिज़ाइन बहुत अच्छा दिया हुआ है और इस लुक की वजह से आज ये बाइक इंडियन मार्केट में राज कर रही है। तो ये भी एक बहुत अच्छा जो एडवांटेज है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस बाइक का जो नेक्स्ट एडवांटेज मुझे लगता है वो लगता है दोस्तों इस बाइक की ब्रेकिंग। अब आपको पता है, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि बाइक में जो परफॉर्मेंस है वो बहुत तगड़ी है, लेकिन यार परफॉर्मेंस के साथ साथ ब्रेकिंग भी तो होनी चाहिए ना, क्योंकि सेफ्टी भी तो इंपॉर्टेंट रखता है। तो आपको बता दूं इस बाइक में आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है, एबीएस है जो कि डुअल चैनल एबीएस आपको बाइक में देखने को मिलेगा। फ्रंट में आपको 282 mm की प्लेट है, रियर में इस बाइक में आपको 220 mm की प्लेट मिलती है। सो, इस वजह से दोस्तों आपको बाइक की जो ब्रेकिंग परफॉर्मेंस है वो आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी, कोई डाउट नहीं है, कंपनी ने बहुत अच्छी ब्रेकिंग जो है इस बाइक में यूज़ किया हुआ है। तो ये भी एक बहुत अच्छा जो एडवांटेज है वो आपको बाइक में देखने को मिलता है इस बाइक की ब्रेकिंग। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो है दोस्तों इस बाइक के सस्पेंशन। आपको मैं बता दूं इस बाइक में आपको जो सस्पेंशन मिलेंगे वो बहुत अच्छे मिलते हैं। फ्रंट में आपको 37 mm के यूएसडी फॉक सस्पेंशन है, रियर में बाइक में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। तो इस बाइक की जो सस्पेंशन क्वालिटी वो बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं और इन सस्पेंशन की वजह से दोस्तों आप इस बाइक को काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट राइड कर सकते हैं। जो बाइक का नेक्स्ट एडवांटेज है दोस्तों वो है इस बाइक का स्पीडोमीटर यानी कि इसके फीचर्स। आपको बता दूं MT-15 में जो फीचर आपको मिलेंगे दोस्तों वो भी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। इस बाइक में आपको जो है फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलेगा जिसमें आपको सारे फीचर देखने को मिलेंगे, जैसे speedometer, tachometer, trip meter, odometer, clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, battery connect, mobile connectivity ले लेंगे तो मोबाइल कनेक्टिविटी भी आपको मिलेगा, यानी कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। मतलब फीचर वाइज भी आपको लोगों के लिए बाइक एक बेस्ट ऑप्शन निकल कर आता है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो है दोस्तों इस बाइक का कंफर्ट। अब जाहिर सी बात है दोस्तों MT-15 हम इसीलिए ले रहे हैं आर वन फाइव छोड़ के क्योंकि हमें कंफर्ट चाहिए, क्योंकि आर वन फाइव का लुक बहुत प्यारा लगता है, MT का उतना बेहतर लुक नहीं है, मतलब लुक है but fairing bike fairing bike होती है, बट MT-15 हम ये सोच के लेंगे कि भाई हमें चाहिए कंफर्ट, तो जाहिर सी बात है कंफर्ट होनी चाहिए। आपको बता दूं MT-15 एक काफ़ी कंफर्टेबल बाइक है, आप इस बाइक को इजीली 200-300 किलोमीटर कंटिन्यू चला सकते हैं, आपके बैक पेन शोल्डर में कोई पेन नहीं होने वाला। तो ये भी एक एडवांटेज आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो है दोस्तों इस बाइक का माइलेज। अब जाहिर सी बात है यार, आपको पता है कि जब भी हम कोई बड़ी बाइक लेते हैं, एक स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक, तो हमारे बड़े बुजुर्ग एक बात हमसे कहते हैं कि भाई तू खरीद तो लेगा लेकिन इसको पालेगा कैसे। ये एकदम मतलब इसे ना नेशनल क्वेश्चन कहना चाहिए जब कोई स्पोर्ट्स बाइक या सुपर बाइक ले रहा है। तो आपको बता दूं इस बाइक का जो माइलेज है वो बहुत तगड़ा है, ये आपको 40 के आसपास का माइलेज इजीली निकाल कर देती है। और यही यामाहा की खास बात है कि परफॉर्मेंस भी है वीवीए टेक्नोलॉजी होने की वजह से, और आपको बाइक में जो है माइलेज भी मिलता है। इस रीजन से लोग इसे बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं इंडियन मार्केट में। नेक्स्ट एंड लास्ट एडवांटेज है दोस्तों इस बाइक का फीडबैक। अब जाहिर सी बात है यार, बाइक में जो है परफॉर्मेंस है तो फिर फीडबैक भी तो होना चाहिए। अगर आप भाई मैं बोल रहा हूँ जो MT-15 चला रहा है, अगर आप उससे बोलेंगे कि क्या मैं ये बाइक लूँ, तो आपको बोलेगा भाई आप इसे आंख बंद करके ले लीजिए। इतनी अच्छी जो परफॉर्मेंस है वो हमें इस बाइक की देखने को मिलती है। और इसका जो फीडबैक है दोस्तों वो बहुत अच्छा है, किसी से भी पूछेंगे तो आपको हमेशा अच्छा रिव्यू देंगे। सो इस वजह से भी जो है आप इस बाइक को अपना बना सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे आपको बाइक में एडवांटेज मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं कुछ डिसएडवांटेज के बारे में। दोस्तों इस बाइक में सबसे पहले डिसएडवांटेज आप सभी को पता है इस बाइक की पिलियन सीट। अब जाहिर सी बात है दोस्तों इस बाइक की जो पिलियन सीट है ना भाई वो उतनी खास नहीं है। अगर इसकी पिलियन सीट थोड़ी बड़ी होती तो मे बी ये ज़्यादा बेहतर हो सकती थी उनके लिए जो दोस्तों ज़्यादा मतलब फैमिली पर्सन फैमिली पर्पस के लिए सोच रहे हैं इस बाइक को लेने के लिए। तो एक छोटा सा डिसएडवांटेज पहला मिलेगा इस बाइक की सीट, दूसरा सीट लेंथ पिलियन की। सेकंड डिसएडवांटेज है दोस्तों इस बाइक का स्पीडोमीटर। मुझे ऐसा लगता है दोस्तों MT-15 में ना टी एफ टी डिस्प्ले होना चाहिए। रीजन भाई एक बात बताओ, जब राइडर 125 में टीवीएस वाले अपनी छोटी सी बाइक में दे सकते हैं भाई, जाहिर सी बात है आ, क्या दे सकते हैं टी एफ टी डिस्प्ले, तो फिर भाई यामाहा वाले कैसे पीछे रह सकते हैं। तो ये भी एक मेजर मुझे लगता है डिसएडवांटेज है इस बाइक में, ये कंपनी को अपडेट करना चाहिए। नेक्स्ट एंड लास्ट डिसएडवांटेज है दोस्तों इस बाइक का वेट। अब देखिए बॉडी टू वेट रेशियो मैं जानता हूँ परफॉर्मेंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, और यहाँ पे कोई डाउट नहीं है इसकी जो परफॉर्मेंस है बहुत अच्छी है, लोगों को बहुत ज़्यादा ये पसंद भी है। अब प्रॉब्लम ये आती है कि भाई परफॉर्मेंस के साथ साथ इस बाइक का वेट डाउन है। वेट कम होने की वजह से यार क्या होता है कि बाइक की जो परफॉर्मेंस है ना वो तो आपको अच्छी मिलेगी, बट हाईवे में जब आप टॉप एंड करेंगे तो वहाँ पे थोड़ा सा स्टेबल ये नहीं रह पाती। तो एक ये भी जो डिसएडवांटेज दोस्तों आपको बाइक में देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी बड़ा जो डिसएडवांटेज है वो आपको बाइक में मिलेगा। बाकी सारी चीज़ें आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। आपको एमटी कैसी लगती है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ छोटी सी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।